गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज में तो हनुसुनहरी सवेर पंजबी पाठ माला पाग सत्विच दर्ज पाठ नमबर दो पोधी रात बरे पड़ावांगी कहानी पोधी रात कहानिकार मुची प्रेम चंजी द्वारा लिखी गई है इस विच कहानिकार मुची प्रेम चंजी ने ग्रीब की सांदी आर्थिक स्थिती नू दर्साया है सो स्टूडेंट्स हुन मैं तो हाननू अज पोधी रात कहानी दी ब्रीव संबरी दसानी इस कहानी विच हल्कूते मुन्नी दोमे पती पतनी हन जबरा उनना दा कुत्ता है ते सैना एक सायक पातर है इस सारी कहानी इनन दे आले द्वाले ही कुमती है हल्कूते मुन्नी जिना ने पोधी रातां कटन ले एक कंबल लायना सी ता जो उह कडाके दी ठांड विच अपने आवनू ठांड तों बचा सकन जेस कारण उनना ने मेनत मजदूरी करके तीन रुपए जोडे सन पर उनननू मजबूरी वस आके उजोडे तीन रुपए सेहने नू देने पए सन इक दिन हल्कू अपने खेतां विच बैठा ठांड नाल कंबरे आ सी उसदे खेत कोल ही अमबादा बाग सी हल्कू अथे उसदा कुत्ता जबरा दोमे पत्यां दी आगबाल के सेकन लग पै इनने नू जबरा कितो हड़ी लबले आया थे खान लग पै पत्य जाल चुके साल उनना दा अजे सेक बाग की सी हल्कू ने चादर लई ते गीत देख बोल गुणबुण लगा हल्कू दे श्रीरच तपशा चुकी सी नाल ही उसदी आखला के दुज्जे पास से नील गौँआ जोकी हल्कू दी त्यार खित्ती फसननों पूरी तरा तबाग आर दिन दिया जबरू जोर जोर नल पॉंकदा होया खेता मल दोड़ता है पर हल्कू विच उठन दी हिम्मत नहीं सी नाही उसदा देल उठन नू कर रहा सी पर हल्कू दे दिलो अवाज आ रही सी कि जबरा किसे नू खेत विच नहीं वड़न दवेगा पर उदर नील गौँआ खेत दा सफाया कर गईया है एह सब कुछ देख के मुन्नी दे चेहरे दे उदासी छाग गई मुन्नी उदास हो के केंदी है अजे भी सुता रहना है उदर देख सारा खेत खतम हो गया पर हल्कू अंदरो ही अंदर खुश हो रहा सी क्योंकि होन उसदा पोधिया रातना वीच खेत चोन तो खेडा छुट गया सी सो स्रूडेंट्स एसी कहानी पोधि रात दी ब्रीफ समरी सो आसी होन रीडिंग शुरू करन तो पहलना पेज रंबर थाटीन और फॉर्टीन दे उक्के शब्दां दे अर्थ विद पैंसिल ओन बुक लिखांगे तुसी वी नाल नल एहे लिखोंगे फर्स्ट वर्ड इस चाडू बुहारी ब्रूम सुंभर साफ करना तू क्लीन पो माग दसंबर जन्वरी कटांगे गुजारांगे आख्या केहा तू से गलों लथे पिच्छा चुटे खातर लई गुसे विच क्रोध विच एंगर सुख दा सा लवांगे अराम नाल रहांगे जा चैन लवांगे जिगर दिल हाट कदम कदम पैर पैर स्टेप टू स्टेप गरिबी दे पार हेठा दबदा जाना आर्थिक मंधाली दा शिकार होना फाइनेंशिल क्रैसिस किनारे, कंडे, एजिंग आंगा, हरेपत्ते, ग्रीन लिव्स नेक्स्ट पेज, पेज नूमबर फॉर्टीन टिड्ड, पेट, स्टमक चाती मार्दा, नजर मार्दा पाला, ठंड, कोल्ड पॉन, हवा, एर, चिल्मा, सिगार, सिगार पोरा, थोड़ा, लिटल मन दुझे पास से लग जाना त्यान दुझे पास से लगना सो स्टूडेंट्स, आज असी करांगे एथो तक वर्ड मिनेंग होन असी स्टार्ट करांगे रीटिंग तुझे रीटिंग नुझे त्यान नल सुनोगे हलकू ने पत्नी नुझे हा सेना आया है जिडे पैसे जोडे ने मैंनु दे, उसनु दे दिया किसे तरह गलों लग थे मुन्नी चाडू नल था सुंबर रही सी पिछे तकदी होई बुली तीन रुपये ने उसनु दे दित्ते तकंबल की में खरीदांगे पो माग दिया रातां की में कटांगे उसनु कै फसल आई ना दियांगे अजे नहीं हलकू नुझे पतासी सेहना नहीं मननेगा उसने मुन्नी नुझे दुबारा आख्या देवी दे गलों लथे कंबल खातर कोई होर हीला कार लवांगे मुन्नी रोध विच हलकू नुझे दिन्दे होई बुली तुहुन खेती चट दे मजदूरी करांगे ते सोखदा साल अवांगे हलकू मुन्नी तो पैसे लेके बार आगया जिवें अपना जिगर कटके किसे नू दे रहा होगे मसदूरी चोसने तेन रुपए कंबली जोडे सन ओही तीन रुपए सेने नू दे रहा सी कदम कदम ते हो गरीब बीदे पार हेठा दबदा जा रहा सी सो स्टूडेंट्स असी इस पैरे विच पड़िया है मुन्नी जो की चाडूनल था सुमबर रही सी हल्कू आके उसनू केंदा है कि सेना आया है जडे पैसे जूडे हैं उसनू दे दिया ओहो गले लथे पर मुन्नी उसनू स्वाल कर दी होई केंदी है असी पो माग दिया राता कटन नहीं कंबल नहीं रखे सन तुसी उसनू कह देओ फसल आई ता दे आंगे पर हल्कू नू पता सी की सेना नहीं मननेगा उसने फिर मुन्नी नू केहा कि दे दे पैसे ओहो गलो लथे कंबल खातर ता सी कोई हो और वी हिला जा कोई रा लब लवांगे मुन्नी गुसे विच आके उसनू पैसे ता दिंदी है पर नाल उनू केंदी है कि होन खेती छट दे मजदूरी करांगे ते किते सोखदा सावी लवांगे हल्कू मुन्नी तो पैसे लेके बाहर आ जानदा है पर उसनू एमें मैसूस हुनदा है कि जिमें ओहो अपना जिगर कड़के दिल कड़के किसे नू दे रहा होवे क्योंकि उसने मजदूरी करके ही तीन रुपे कंबल लई जोडे साथ जो कि उसनू सेहने नू देने पैँ इस तरह हो कदम कदम ते ही गरीब भी दे पार हेठा दबदा जा रहा से So students, इस दे नाल ही में तो अनू कुझ प्रचर पुच्छांगी पोधी रात कहानी दे कहानीकार्दा ना दसो पोधी रात कहानी दे कहानीकार्दा ना मुँची प्रेमचन जी है धल्कूते मुन्नी दा आपास विच्च की रिष्टा सी। हल्कू कॉल पैसे कौन 비ंगन ओंदा है। स्टूदेंट्स क्लियर, उनसी करांगे, next factorial पोधी हा नेरी रात विच हल्कू अपने खेर किनारे गन्या दे आंगा दी छत्री थल्ले पेज नंबर 14 ते आवांगे मन्जी दे चादर लई बैठा काम रेहा सी मन्जी थल्ले जबरा टेड अंदर मूवाड के ठांड विच चूँँँँँँँँँँ करी जन्दा सी दोहानू नीदा रही सी मन्जी हेठा चाती मार्दा हल्कू बोल्या क्यों जबरे पाला लगदा करे ही प्राली ते प्यारें दा इत्थे की करना आया है, होन मर ठंड विच, मैं की करा, जबरे ने पूश ही लाई, उबासी लाई ते चुप हो गया, हलकू ने ठंड, ठंडा हाथ काट के जबरे दे पेठ ते फेरिया, ते बोल लिया, काल तो मेरे नाल ना आई, नई ता ठंड विच मर जाएंगा, पता नही पौन कित्थों बरफ चुकी आ रही है, किसी तरह रात लंगे, अठ चिलमा परके पी चुका हाँ, वारबा मजदूरी असी करते हाँ, ते एश कोई दुझा करता है, उसने उठके स्वादे टेर्चू, पोरा अगले के चिलम परी, ते बोल लिया, पीएंगा जबरू, मान ही दुझे पासे लग जाओ, उन इस पैरे विच असी देख देहा, कि हलकू, पोधी रात विच अपनी खेत दे कंडे, गन्या दे आंगा दी छत्री थले, बांस दे मंजे दे बेठा काम रहा सी, जोगी उसनों ठंड बहुत लाग रही सी, और मंजी थले जबरा वी करना आया है, होन ठंड विच मर मैं की करा, जबरे ने अपनी पूशला हुँदा है, ते उबासी लई ते चुप हो जानता है, हलकू ने ठंडा हाथ कटके फेर प्यार ना लोसी पिठ ते फेर या ते बूल लिया, कि काल तो ना आई, एमें ठंड विच मर जावेंगा, एथ पिठ था हवा जड़ी है, बरफ चुकी आ रही है, केसे तरह रात लंगी, आठ चिलमा परके हलकू पी चुका सी, ते नाल ही नाल हो, राबना, राबनू कह रहा सी कि मजदूरी ता आसी लो करते हा, ते एश होरी कोई करता है, उसने फिर ओठ के स्वादे टेर चो थोड़ा जे आगल है के चिलम परके बोल लिया, पिएगा जबरू, जबरू नू केंदा है कि तू चिलम पिएगा, इसनल ठांड ता की कटनी है, बास मान ही दुझे पासे लाग जाओगा, उह अपने मान नू होंसला दिन्दा होया, केंदा है, क्लियर बिटे, इस दे नाल ही में तो अनू कुझ प्रशन पुच्छांगी, हलकू कित्थे बैठा काम बरेहा सी, हलकू खेद दे कंडे, गन्या दिया आंगा दी छत्री दे थल्ले, बास दे मंजे दे बैठा काम बरेहा सी, हलकू मंजी हेठा चाती मार्दा जबरू नू की केंदा है, तू कारही रेंदा, तू तो इत्ते की करन आया है रलकू जब बुस जब प्लू दे पेठते हाथ फेर के की केंदा है, कि तू कल ना आमी नहींता तू ठंड विच मर जावेंगा हलकूने पहला कि निया चिल्मा पर के पीतियां सी, हलकूने अठ चिल्मा पर के पीतियां सी So students, इस दे नाल ही सड्डी एथो तक दी reading खतम हुनती है तुसी इस नू पाठ नू दुबारा पढ़ोगे, दुबारा रीड करोगे ता जो तुहा नू इह पाठ चंगी तरह समझा सके ते नाल ही नाल दुसी इस दे उखे शब्दा दे अर्थवी याद करोगे Thank you